नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Crop Advisor पे। मैं आज आपको बताऊंगा टमाटर की खेती पार्ट टू। उसमें मैं आपको बताऊंगा पौध की रोपाई कैसे करें और इसकी प्रमुख वैरायटियां कौन-कौन सी हैं। इससे पहले मैंने टमाटर की खेती पार्ट वन बनाया था, जिसमें मैंने बताया था टमाटर को कौन सी मिट्टी में उगाना चाहिए, इसके लिए कैसी जलवायु चाहिए, इसमें बीज दर क्या रखनी है, बुआई का समय क्या है और नर्सरी कैसे तैयार करें। इस वीडियो का पार्ट वन का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, अगर आप आपको जानकारी लेनी है तो वहां जाके आप देख सकते हैं। चलो शुरू शुरू करते हैं। पौधरोपण कैसे करें। पौधे जब 10 से 15 सेंटीमीटर के हो जाएं तो पौधरोपण के लिए तैयार हो जाते हैं, या 30 से 40 दिन की जो पनीरी होती है, नर्सरी होती है, उसको खेत में लगाने के लिए पौधे तैयार हो जाते हैं। खेत कैसे तैयार करें? 15 से 20 दिन पहले, हो सके तो 15 से 20 दिन पहले आप गोबर की गली सड़ी हुई छः महीने पुरानी खाद इसमें 20 से 25 टन प्रति हेक्टर के हिसाब से डाल सकते डालें, जिससे कि मिट्टी में कार्बन पदार्थ की मात्रा बढ़ सके। कंपोस्ट खाद भी आप 15 से 20 टन डाल सकते हैं। केंचुआ या बर्मी कंपोस्ट भी आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद किसान भाइयों आता है भूमि की तैयारी कैसे करें। मिट्टी पलटने वाले हल से एक जुताई कर दें, उसके बाद रोटावेटर चलाकर मिट्टी को भुरभुरी बना लें और पाटा चलाकर, सुहागा चलाकर इस मिट्टी को समतल कर लें। उसके बाद देना है हमें फर्टिलाइज़र, साठ किलो यूरिया और पचास किलो फास्फोरस और पचास किलो पोटास, इन तीनों को मिक्स कर कर छींटा लगाएं प्रति हेक्टर के हिसाब से। अब हमें तैयार करनी है मेड़ें। मेड़ें किस तरह तरह से तैयार करें कि लगभग सामान्य जो किस्में हैं उनके लिए पैंतालीस इंटू पैंतालीस सेंटीमीटर पर मेड़ें बनानी है और संकर किस्मों के लिए नब्बे इंटू नब्बे सेंटीमीटर मीटर पर मेड़ें बनानी है। इसके बाद किसान भाइयों पौधरोपण कर सकते हैं और ऊपर से पानी लगा दें। पानी लगाने के दो दिनों पश्चात हमें क्या करना है, दो या तीन दिनों, दो दिनों के पश्चात हमें क्या करना है कि खरपतवार नियंत्रण के लिए हमें पेंडामेथिलिन की स्प्रे करनी है। तो पाँच एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसका घोल तैयार करके इसका छिड़काव करना है, जिससे कि खरपतवार ना उग पाए।
किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबाकर ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरी द्वारा डाली गई वीडियो आप तक पहुँच सके। इसके बाद किसान भाइयों देख लेते हैं इसकी उन्नत किस्में। पहली जो वैरायटी है Pusa Ruby, Pusa early dwarf, Mar Globe, Punjab Chhuhara, Arka Vikas, Roma, Pant Bihar, H S एक सौ दो, Pusa Sadabahar, Pusa hybrid two, Karnataka hybrid, Rashmi, Hisar Anmol, Sonali. Syngenta company की वैरायटियाँ भी आती हैं, वो है सिजेंटा साहू टू बत्तीस पचास, सिजेंटा नैल टू सत्तर बाईस। इसके बाद नामधारी कंपनी की भी एक वैरायटी आती है एन एस बयालीस छियासठ, जो बड़ी वैरायटियाँ हैं, हैं ये। उसके बाद Hisar Arun, Punjab Kesari, Pant T one, M T H six, Arka Shreshtha, Pant T one, Pusa hybrid one, A R T H three, N A sixty, Angur Lata, Hisar Lalit, B S S twenty, Arka Saurabh, Arka Gaurav, Avinash two और रूपाली। ये इसकी उन्नत वैरायटियाँ हैं। आप, आप अपने क्षेत्र के हिसाब से और इसकी परफॉर्मर परफॉर्मेंस के हिसाब से आप इसका चयन कर सकते हैं। इसके बाद किसान भाइयों आती है स्टैकिंग। बेल वाली जो ज़्यादा बढ़ने वाली किस्म है उनको बांधना ज़रूरी होता है, नहीं तो इसके जो फल लगते हैं वो नीचे मिट्टी में लगकर ख़राब हो जाते हैं। इसके इनको सहारा देना, बेलों को बांधना, सहारा देना स्टैकिंग कहलाता है। सबसे पहले पौधों के पास पाँच दस लगभग सात से दस फीट की दूरी पर बांस के पोल बांध लेते हैं और उन बेल बांसों के गाड़ लेते हैं और उन बांसों के पोलों पर तारें बांध लेते हैं। इन तारों के सहारे बेलों को बांध दिया जाता है जिससे कि फल खराब नहीं होते हैं। किसान भाई किसान भाइयों, पौधरोपण के पंद्रह से बीस दिनों बाद हमें यूरिया देनी है। वो लगभग एक बैग यूरिया प्रति हेक्टर के हिसाब से देनी है। इसके बाद एक पंद्रह से बीस दिन बाद पौधरोपण के एक फंगिसाइड की स्प्रे भी करनी है। टेबुकोनाजोल पच्चीस पॉइंट नौ प्रतिशत इसी एक पॉइंट पच्चीस एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसका छिड़काव करना है ताकि ब्लाइट वगैरह, ब्लाइट और अन्य फंगस के जो रोग हैं उनसे फसल को बचाया जा सके। कैसी लगी मेरी वीडियो या किसी और फसल के बारे में आप जानना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद किसान भाई, जय हिंद।